नमस्कार मैं डाक्टर राजेइन प्रिशाद बल्लबभाई पटेल चेस इंस्टूट डिल्ली का पूर्व निर्देशक रह चुका हूं। मैं किंग जार्ज मेडिकल इन्वर्स्टी लखनो मैं पल्मनरी मेडिसिन बिवाग का बिवागय दक्ष रह चुका हूं। मैं लगबग 40 से जादा सालों से फेफड़े की रोगों का इलाज करता हूं। सवाल ये है, एक मेरी सिरीज मैंने स्टार्ट करी है यूटूब पर कि अपने फेफड़े आप स्वस्त कैसे रखें। इससे पहले मैं बता चुका हूं कि फेफड़े के दुस्मन, चार दुस्मन है मेन, उसमें स्मोकिंग है, बायमास्टूरल है, पॉलूशन है और आपके रहन सहन का भी असर आपके फेफड़ों पर बहुत पड़ता है। मैं खाने के बारे में भी इसके पहले एक लेक्चर में बता चुका हूं, आज मैं आपको एक्सरसाइज, योग और के बारे में बिस्तार से बताऊंगा, कि फेफड़े आपके स्वस्त कैसे रहे। फेफड़ों को अगर आपको स्वस्त रखना है, तो आपको खाना तो ठीक खाना ही है, टाजा खाना खाना है, रिगुलर समय पर खाना खाना, उसकी अलामा आपको एक्सरसाइज करना है। जैसे exercise पूरे सरीर को स्वस्त रखती है, हार्ट को स्वस्त रखती है, तो वो फेपड़े को भी स्वस्त रखती है. अब सवाल इस बात का है, कि exercise कैसे करना चाहिए, उस पर मैं बहुत ना जाके, लेकिन आपको regular कुछ न कुछ exercise अपने सामर्थ के हिसाब से करना चाहिए. आप जा सकते हैं, जिम में ले सकते हैं, और exercise करने के पहले मैं हमेशा कहता हूँ, अपने डाक्टर से अपना चेक अप जरू करा लें, कोई पहले से तो नहीं, आपका हार्ट या फेपरा कमजोर है, जिससे exercise हो सकता, आपको exercise करने में दिक्कत है, तो आप exercise अपनी capacity के अंदर exercise के अलामा योग का भी बहुत महत्त है, योग जैसा आप सब जानते हैं, योग एक काफी discipline life आपको बिताता है, जीने का अंदाज देता है, जीमन जीने की कला है, जिसमें आप regular योग करते हैं, योग को हमेशा किसी trained instructor के साथ ही करना चाहिए शुरू में, अब जब बाद में आपकी training हो जाए, तो आपको swimming भी करना चाहिए, और अगर आपको कोई बिमारी है, तो उससे योग को आपको modify करने चाहिए, meditation, जो आप करते हैं, प्राणायाम, बहुत अच्छी चीज है फेफड़ों को स्वस्त रखने में, आप किसी योग expert से अपना meditation सीखें, और meditation अपना करें, अगर ये सब चीजों exercise, योग, meditation अगर आप करेंगे, तो आपके फेफड़े पहले तो कमजोर नहीं होंगे, आपने स तुना है कि योग और ये सब पहले तो आपको स्वस्त रखने के लिए हैं, और बात सही है, अगर आप स्वस्त रहेंगे, तो आपके फेफड़े हार्ट सब चीज स्वस्त रहेंगे, बहुत बहुत धन्यबाद,